एक समुद्री दैत के जो कभी समुद्र में राज किया करता था धीरे धीरे न जाने वो कहां भी रुख्ट हो गया और अचानक से यूँ उसका फिर से सामने आना सभी को हैरत में डाल रहा है जैसा कि हमारी धर्ती 45-4 करोर वरसो पुरानी हो चुकी है और तब से हम मनुष्य इस धर्ती पर रह रहे हैं और समुद्र को देखते आ रहे हैं लेकिन उसे समझ नहीं सकि अखिराइसा क्यों तो इसका पता हमें इस बास से चलता है कि हर दिन समुद्र से कोई नगोई के बारे में पता चलता ही रहता है और हमें कुछ ऐसी जानकारिया मिलती है जिनके बारे में ना हमने कभी सुना था और ना ही कभी देखा होता है इस समुद्र का एक ऐसा ही रहस्य है मैगलोडॉन सार्क जिसके बारे में ये कहा जाता है कि ये सांक दुनिया की सबसे बड़ी मचलियों में से एक थी जो आज से लगभग 26 लाख पर सो पहले समुद्र में राज किया करती थी ठीक उसी तरह जैसे कभी धर्ती पर डाइनासोरों का राज चलता था ऐसा कहा जाता है कि इस जीव की लंबाई लगभग 60 फिट और जबड़ा करीब 10 फिट का होता था और साथ ही ये कहा जाता है कि आज अगर ये इस धर्ती पर मौजूद होती तो इनका आकार आज की इस दुनिया में मौजूद सबसे बड़ी सांक से भी कहीं 5 गुना जादा होता और अगर कोई सिकार इसके मूँ से भागने की कोसिस करता तो इसके 270 मुखीले दात उसे चीर कर रख देते ऐसे धारदार दात जिनकी लंबाई 5 इंच से भी कहीं जादा बड़ी होती है इस मचली का खुद का भार लगभग 100 टन के आसपास हुआ करता था जिसके कारानी से इतनी सक्ती मिलती थी कि अगर ये परभगजी किसी का सिकार करता था तो उसमें लगभग 10 टन का बल लगता था जिसके बाद उसकी जान बचने की उमीद तो छोड़ी दो इतना ही काफी है कि उसके अब सेस मन जाए अब ये जीव क्योंकि इसका वजन 100 टन था और ये अपने सिकार में 10 टन की पावर लगा देता था जिस पर सौभाविक है कि इसके खुराग भी काफी जादा होगी वज्यानिकों का ये दावा है कि ये मैगलोडॉन सार अपने एक दिल की खुराग को पूरा करने के लिए लगभग 1 टन का सिकार करती थी और अपनी ये खुराग समुद्र के जीव जैसे सी, काव, वेल और अन जीवो को खाकर पूरी किया करती थी यानि आप सोच सकते हैं दोस्तों कि ये खुराग जीवों अपनी खुराग को पूरा करने के लिए कई मासूम जीवों की जाने बड़ी बेरहमी से ले लेता था बात अगर इनके बच्चों की की जाए तो एक नन्हा मुन्ना मैगलाडॉन जब पैदा होता था तो उसका वजन भी दो से लेके तीन टन के आसपास होता था और लंबाई करीब सास से आठ फिट के आसपास वहीं अगर इसके ठीकाने की बात की जाए तो ये अपना ठीकाना वहीं पर बनाती थी जहां समुद्र में पानी सबसे जादा हो क्योंकि इनका अकार इतना बड़ा होता था कि पानी की कमी जैसे कि समुद्र का किनारा वहाँ पर रहना इनकी जान के लिए खत्रा होता था जानकारों ने ऐसा बताया कि एक मैगलोडॉन कभी भी समुद्र के किनारे नहीं जाती थी ये गहराईयों में और समुद्र के बीचों बीची रहती थी लेकिन धीरे धीरे समय के बदलाओं के कारण ये परभक्ची इस दुनिया से विलुप्त हो गया विज्ञानिकों ने इनके विलुप्त होने का सबसे बड़ा कारण ये बताया कि मैगलोडोन को गर्म वातावरण में रहने की आदत थी जिस वज़ा से खुद को ये दूसरे वातावरण में नहीं ढाल सके और ये धीरे धीरे विलुप्त हो गये आपको बता दे कि हाल ही में कई विज्ञानिकों ने ये दावा किया है कि ये मैगलोडोन सार्क फिर से लौट कर आई है जी हाँ दोस्तों ये सुनने में आपको अजीब जरूर लग रहा होगा क्योंकि धर्ती से जो भी प्राणी विलुप्त हुआ है वो वापस लौट कर तो नहीं आया लेकिन मेगलोडोन के मामले में ऐसा नहीं है इसके वापस लौट कर आने के दावे की सुरवाद होती है सन 1875 से जब HMS जहाज द्वारा समुद्री अभियान के दौरान समुद्र किनारे एक विसालकाय सार्क के दो दात पाए गए थे काफी सोथ के बाद ये पता चला कि ये दात मेगलोडोन सार्क के है जो की मातर 10,000 वर्स पुराने थे जिसने सभी को हैरत में डाल दिया और खास कर उन सभी विज्ञानिकों को जिने ये लगता था कि मेगलोडोन लाखो वर्स पहले ही विलुप थो चुकी है वहीं फिर वर्स 1918 में ऐसी ही घटना तप सामने आई जब ऑस्टेलियन विज्ञानिक डेविट इस्टीव ने ये दावा किया कि उनके साथ काम कर रहे मचवारों ने ब्रावटेन आईलेंड पर एक सफेद कलर की और काफी विसाल का सार्क देखी जो कि हुवा हू एक मेगलोडोन की तरहा ही दिख रही थी उसकी लंबाई उन्होंने लगभग 35 मीटर बताई जो कि अगर आम सार्क की बात की जाये तो वो लगभग 20 मीटर तक ही होती है ऐसे में यहाँ पर सवाल यही उट रहा था कि आकार में दुगली बड़ी सार्क कहीं मेगलोडोन ही तो नहीं है इस पर डेविट को तो पूरा यकीन था कि यह कोई और सार्क नहीं बलकि मेगलोडोन सार्क ही है पर यह दूसरों को यकीन नहीं दिला सके इस मचली के दावो का सिलसिला यहीं पर खत्म नहीं हुआ ऐसे ही इसकी खोज चलती रही और इसका एक और दावा टीवी की मसहूर चैनल हिस्ट्री टीवी द्वी द्वारा किया गया उस विसाल का एजीव की लंबाई लगभब 45 पूट के आसपास बताई गए थी हाला कि उसे कैमरे में कैट तो नहीं किया जा सका लेकिन जो भी वहां उस जीव को धूनने के लिए गए थे वो यहीं मानते हैं कि आज भी वो जीव जिन्दा है और वहीं उस खाडी में छिप हला कि किसी ने कोई थोच सबूत अब तक तक तो पेस नहीं किया और जादा तक दावे के वक्त दावो तक ही रहे पर समुद्री व्यज्यानिक आज भी ये मानने के लिए तयार नहीं है कि मेगलोडॉन का अस्वित तो जोटा है क्योंकि आज भी कई ऐसे दावे हैं जो ये साबित करते हैं कि मेगलोडॉन है और जीवित है जैसा कि दोस्तों आज हम ये मान सकते हैं कि ये समुद्री जीव अब बिलुक्त हो चुका है तो कहीं न कहीं हम ये भी मान सकते हैं कि ये है पर खुद को बचाय हुए समुद्र की गहराई में कहीं पर छिपा हुआ हुआ है बाबाई टेक यह दान्यवार